अफगानिस्तान ने तालिबान पर गहर बर्पा रखाए। इसमें पाकिस्तान के वो आतंकी भी शामिल है जो तालिबान में बैठ कर ऑप्रेशन चलाते थे। अलग-अलग हिस्सों के थे और 45 से 100 के करीब सदस्यों तक के समूहों का नेत्रित्व किया करते थे। वहें कांधार में करीब 40 तालिबानी कमांडर मारे गए। पत्रगारों के सामने जो रिलिस्ट रिलिस्ट किया गया है उसमें मंत्राले ने बताया है कि इसमें कम से कम 152 पाकिस्तानी आतंकी भी हिलमन्द परांत मारे गए। अफगानिस्तान को बर्बाद करने के लिए पाकिस्तान की सेना से लेकर उसकी सरकारे तक लगी रहती है। और वो खुद को बाक साब दिखाते हुए भारत और दूसरे शांतिप्रिये देशों के खिलाफ आतंकी कारुबार जारी रख सकेगा। इन दावों को आप हवा हवाई मत समझें इन बातों को हाली में यूवन की एक रिपोर्ट भी पुखता करती है। जुलाई में जारी की गई सेयुक्तराश्ट के एक रिपोर्ट में बताया गया कि पाकस्तान के करीब 6,000 से 6,500 आतंकवादी पड़ूसी अफगानिस्तान में सक्रिये हैं जिन में से अधिकतर का संबन तैरी के तालिबान पाकस्तान और वो अफगानिस्तान के लिए खत्रा वहीं अमेरिका के रक्षा बिभाग पेंटागन ने भी अफगानिस्तान पर जारी एक रिपोर्ट में बताया था कि अफगानिस्तान और पाकस्तान की सीमा शेत्र को आतंकी संगठनों के लिए सुरक्षित ठिकाना बना लिया गया है ऐसे में अफगानिस्तान के तरब से की गई ये बड़ी कारवाई काई बातों की तरफ साफ इशारा करती है पहले तो ये कि अब पाकस्तान समर्थित आतंक को मुतोड जवाब देनी की पूरी तैयारी है पाकस्तानी आतंकियों के सफाय के जरिये तालिबान को संदेश दिया जा रहा है कि सुधर जाओ वरना तुम्हारा भी अंतुबेहत नस्दीक है और इसके साथ है अफगानिस्तान का आतंक के खिलाफ ये एक्शन भी बताता है कि वो भी अतंक को लेकर भारत की तरह जीरो टॉलरेंस की निती पर आगे पर चला है प्यूरर रिपोर्ट भारत तक